वेर्वर वी गो, इस फैंली, इस आफ फॉर्ट्रेस। दोस्तो आगया बेट निकर के आया है कि इस चाल की सबसे बड़ी और बेहतरीन हालिवुड फिल्म आउतार दाविया आफ वाटर अब कुछी समय बाद सीनेमा घरों में दस्तक देने के लिए पूरी तरह से त्यार है। इस खबर को सुनते ही दर्शकों के चेहरे पे मुस्कान आ गई थी, अब उनका चेहरा दोबारा खिल उठा है। प्रुन की इस रचना को दोबारा से परदे पर देखने के लिए उत्सक हो गए है। यह फिल्म उसी महिने 23 सितंबर को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है और अवत्तार की रिलीज डेट पास आने के साथ ही मेकर्श ने इसकी एडवांस बुकिंग खोल दी है। भारत में अवत्तार की एडवांस बुकिंग कुछी समय के लिए कुछी शहरों में खोली गई है। अगर आप इन सहरों में आते हैं तो आप जाकर के फटा फट अपने सीट को ब्लोग कराईए। दोस्तों आगे अपडेट निकल के आया है हालेवुड की सबसे सफल फिल्मों में से एक साल 2009 की इस आसकर विजेता फिल्म को 23 सितंबर खुद 4 के हाई डाइनेमिक रेंज में सीनेमा घरों में रिलिज किया जाएगा। पिछले दिनों रिलिज हुए इस फिल्म के 4 के टेलर ने सबको अहरान कर दिया था। जारी किये गए नए टेलर में इसके फूटेज में काफी सुधार किया गया है। बड़े पड़े पर फिल्म को दोबारा देखकर लोगों को अलग होने वाला है। फिल्म के एडवास बुकिंग खुलने के अलान ने लोगों को और जियादा उत्सुप कर दिया है। लोग लगतार कमेंट कर पूछ रहा हैं कि और सहरों में इसकी कब तक एडवास बुकिंग खुलेगी। पिछली दुन जारी किया गया कि टेलर को 20th Century Studios ने अपने ट्विट हैंडल पर जारी किया था। इसके साथ ही 20th Century Studios ने कुछी दिन पहले आवतार दवी आफ वाटर का एक नया पोस्टर भी अपने इस्टागराम हैंडल पर जारी किया था। पोस्टर को जारी करते हुए उन्होंने दर्सकों को याद दिलाया था कि फिल्म के रिलीज होने में अब सिर्फ सव दिन रह गये हैं। लिखा आवतार दवी आफ दवाटर सो दिन में रिलीज होने जा रही है। 16 दिसंबर से सिर्फ सीनवा घरों में साल 2009 में इसके पहले पार्ट के रिलीज के समय ही दूसरे पार्ट का एलान कर दिया गया था। लेकिंग जैम्स कैबरिन को आवतार टू के आइडिया को कैनवास को उतारने में लगभग 11 सल का समय लग गया था। दोस्तों ये थी आज के वीडियो में और फिर मिलते हैं ऐसे ही रोचक जनकारी के साथ नए वीडियो में तब तब के लिए जय ही जय भारत। वारियो